नमस्कार, मैं हूँ नव्या। ये बात करते हैं एंटरटेनमेंट वर्ल्ड की। Sunny Deol और AMISHA PATEL, तारा सिंह और सकीना बनकर एक बार फिर से पर्दे पर नजर आने वाले हैं। 11 अगस्त को थिएटर्स में Gadar 2 रिलीज होने वाली है, जिसको लेकर फैंस भी काफी एक्साइटेड हैं। ऐसे में हर किसी के मन में बस एक ही सवाल है कि आखिर Gadar 2 की कहानी क्या होगी। अब इसको लेकर इन्फॉर्मेशन सामने आई है। Gadar 2 की रिलीज से पहले 9 जून को मेकर्स इसके पहले पार्ट यानी गदर एक प्रेम कथा को एक बार फिर से थिएटर्स में रिलीज कर रहे हैं। वहीं इसी के साथ 9 जून को एक दूसरा पार्ट का टीजर भी जारी किया जाएगा। टीजर रिलीज की जानकारी फिल्म क्रिटिक और ट्रेड एनालिस्ट तरण आदर्श ने सोशल मीडिया पर दी। उसके साथ ही उन्होंने Gadar 2 की कहानी को लेकर भी बात की। भारत और Pakistan के बंटवारे के बीच तारा सिंह सकीना की जान बचाता है। दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। दोनों का एक बेटा होता है। बाद में सकीना अपने माँ बाप से मिलने Pakistan चली जाती है। फिर तारा सिंह अपनी मोहब्बत को वापस लाने Pakistan जाता है और वहां क्या कुछ होता है, कैसे फिल्म से Sunny Deol के हैंडपंप उखाड़ने वाले सीन आइकॉनिक बन जाता है, वो चीजें हर किसी के दिलों में बसी हैं। तरण आदर्श के मुताबिक जहां पर पहले पार्ट की कहानी खत्म हुई थी, दूसरे पार्ट में उसके 17 साल के आगे यानी 1971 की कहानी दिखाई जाएगी। ये कहानी Pakistan के Lahore में सेट होगी। बहरहाल गदर फिल्म हर किसी को बेहद ही पसंद आई थी। अब फिर से तारा और सकीना की मोहब्बत की कहानी को देखने के लिए लोगों के बीच काफी क्रेज है। आपको बता दें कि हाल ही में शूटिंग से एक वीडियो भी लीक हुआ, जिसपर Sunny Deol और AMISHA PATEL एक रोमांटिक गाने की शूटिंग करते नजर आ रहे हैं। Gadar 2 को लेकर आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं, कमेंट में जरूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।